नमस्कार दोस्तों। दोस्तों चौंतीस फीट बाय अड़तीस फीट में जो कि 2bhk Ghar ka naksha बनवाया हुआ है, उसका जो प्लान है वो हम देखेंगे। और इस प्लान के हिसाब से आप घर बनवाना चाहते हैं तो आपको वहाँ पे खर्चा कितना आएगा वो भी मैं आपको वीडियो के लास्ट में बता देता हूँ। और वहाँ पे आपको कॉलम पोजीशन कहाँ देना पड़ेगा। आरसीसी जो काम है बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। आरसीसी काम के बारे में आपको जानकारी होना बहुत ही ज़रूरी है। वहाँ पे आपको इंजीनियर की सलाह लेना है। आरसीसी जो भी कंसल्टेंट रहते हैं उनकी सलाह के बिना आपको कोई भी आपके अपने घर का आरसीसी का काम नहीं करना है दोस्तों, ये चीज़ याद रखिएगा। ओके, तो चलिए हम उस प्लान के बारे में पूरा डिटेल में जान लेते हैं। जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, यह हमारा प्लान है जो कि 2bhk का। यहाँ पे देखिएगा लगभग चौंतीस फीट है और दूसरी साइड में अड़तीस फीट, यानी चौंतीस फीट बाय अड़तीस फीट आपको वहाँ पे जगह लगेगा इस प्लान के हिसाब से काम करने के लिए। ओके दोस्तों, यहाँ पे देखिएगा दो बेडरूम है, एक हॉल है, किचन है। ओके, यहाँ पे देख सकते हैं ग्राउंड फ्लोर प्लान, जो कि उसका जो नॉर्थ डायरेक्शन है वो है इस साइड में, यानी हमारा जो बंगलो है वो ईस्ट फेसिंग यानी पूरब दिशा की ओर उसका मुख रहने वाला है दोस्तों। यहाँ पे देखिएगा ग्राउंड फ्लोर प्लान है जो कि बिल्टअप एरिया है वो है तेरह सौ बीस स्क्वायर फीट। तेरह सौ बीस स्क्वायर फीट में हमारा जो पूरा जो बंगलो है वो बनवाया हुआ है। ओके, तो चलिए हम स्टेप बाय स्टेप जो हमारे घर का जो प्लान है उसकी जानकारी लेते हैं। यहाँ पे देखिएगा जो वारंडा है यहाँ पे हमारा, और यहाँ पे साथ में हमने पार्किंग भी अरेंज किया है। यहाँ पे आप टू व्हीलर या फोर व्हीलर आसानी से पार्क कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ पे स्टेप्स दिए हुए हैं वरांडा के लिए। ओके, वरांडा से हम डायरेक्टली जाएंगे लिविंग हॉल में, जो कि सोलह फीट बाय चौदह फीट का हमारा लिविंग हॉल है। यहाँ पे हमने सिटिंग अरेंजमेंट कुछ किया हुआ है। और यहाँ पे देखिएगा वेंटिलेशन के लिए दो विंडो लिविंग हॉल के लिए हमने दिए हुए हैं। यह हमारा लिविंग हॉल था। लिविंग हॉल के साथ ही यहाँ पे देखिएगा यहाँ पे हमारा स्टेयर केस है, जहाँ से हम ऊपर जाएंगे फर्स्ट फ्लोर के लिए। यहाँ पे हमने डाइनिंग भी अरेंज किया है जो कि स्टेयर केस के नीचे ही, जो कि बारह फीट बाय दस फीट का है। उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे हमारा किचन है जो कि बारह फीट बाय ग्यारह फीट का। किचन के लिए यहाँ पे हमने दो विंडो दिए हुए हैं दोस्तों। उसके बाद डाइनिंग जो है हमारा, उस डाइनिंग के नीचे से ही हमारा जो वॉशिंग एरिया है वो हमें यहाँ पे मिलता है, जो कि बैक साइड में हमने दिया हुआ है, जो कि प्राइवेसी वहाँ पे मेंटेन रहेगा। ओके दोस्तों, उसके बाद यहाँ पे देखिएगा जब भी हम आगे बढ़ेंगे उसके बाद यहाँ पे हमारा मिलता है पहला वाला बेडरूम, जो कि लगभग बारह फीट बाय साढ़े ग्यारह फीट का है। वेंटिलेशन के लिए वहाँ पे भी दो विंडो दिए हुए हैं। ओके दोस्तों, वेंटिलेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, याद रखिएगा जब भी आप अपने घर का काम करते हो प्रॉपर वेंटिलेशन वहाँ पे ज़रूर अरेंज कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे दो बेडरूम के बीच में यहाँ पे हमारा बाथरूम है जो कि चार फीट बाय सात फीट का, डब्ल्यू सी है तीन फीट बाय चार फीट का। यहाँ पे विंडो दो हमने दिए हुए हैं वेंटिलेशन के लिए। ओके, उसके बाद यहाँ पे हमारा जो है दूसरा वाला बेडरूम जो कि 12 फीट बाय 11 फीट का है। यहाँ पे वेंटिलेशन के लिए दो विंडो दिए हुए हैं। यहाँ पे आपका जो बेड का जो अरेंजमेंट किया है, यहाँ पे कपबोर्ड आप रख सकते हैं। तो दोस्तों कुछ इस तरह से हमने यहाँ पे प्लान बनवाया हुआ है, ओके, जो कि 2bhk का है। और यहाँ पे देखिएगा ये जो आपको दिखता है ऑफसेट, वो हमने स्लैब बाहर निकाला हुआ है, जो कि आपका एलिवेशन जो है वो इसकी वजह से बहुत ही बेहतरीन दिखेगा दोस्तों। ओके, तो दोस्तों कुछ इस तरह से हमने यहाँ पे प्लान बनवाया हुआ है और इसी प्लान का आपको मैं कॉलम पोजीशन दिखा देता हूँ। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये जो ड्राइंग है उसमें कॉलम पोजीशन दिए हुए हैं। यहाँ पे देखिएगा एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, उसके बाद ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, यानी कुल मिला के हमने यहाँ पे चौदह कॉलम अरेंज। तो दोस्तों कुछ इस तरह से हमने यहाँ पे प्लान बनवाया हुआ है 2bhk का। यदि आप इस प्लान के हिसाब से घर बनवाना चाहोगे तो आपको जो खर्चा आने वाला है वो लगभग आए सोलह से सत्रह लाख रुपए तक। रेगुलर आप वहाँ पे मटेरियल यूज़ करते हो, जो स्टैंडर्ड मीडियम क्वालिटी का मटेरियल आप वहाँ पे यूज़ करते हो, तो सोलह से सत्रह लाख रुपए आपको वहाँ पे जो घर के लिए खर्चा आने वाला है दोस्तों। ओके, तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। इसी तरह के मैं सिविल रिलेटेड वीडियोज़ आपके लिए लाता रहता हूँ। जब भी आप अपने घर का कोई भी काम करते हो या आप सिविल इंजीनियर हो तो ये जो चैनल है दोस्तों वो आपके लिए बहुत ही फायदेमंद रहने वाला है। हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद दोस्तों।